बिस्मिल्लाय रख्मान रही मैंने soft butter 150 gram लिया है आप room temperature पे इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए तो ये soft हो जाएगा और इसे फिर मैंने ball में डालके beat कर लिया था तो ये fluffy और creamy सा हो गया था फिर मैंने इसमें water sugar add की थी फिर मैंने इसे beat किया था तो इसका जो texture है वो बह मैदा डाला था और baking powder डाला था और फिर इसे mix किया और उसके साथ ही मैंने दो टेबल स्पून इसमें डाल दिये थे दूद के और ये बहुत अच्छी सी cookies की dough ready हो गई थी दो टेबल स्पून से जादा मन डालियेगा उसके बाद मैंने इस dough को तीन हिस्सों में divide कर ली थी ए चॉकलेट रिप cookies की dough हो गई ready और जो थर्ड है उसके लिए मैंने ये किया था एक बॉल में cocoa powder डाला था और थोड़ा सा दूद डालना है कि ये थिक सा इसका पेस्ट बन जाए थिन पेस्ट नी बनाना पतला नी बनाना थिक सा पेस्ट बनाना है और इस पेस्ट को जो गंटे के लिए रख दीजेगा क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है इसी वज़ा से और आगर आप चाहें तो overnight के लिए भी रख सकते हैं और अगर आप इसको freeze या save करना चाते हैं तो छोटे balls बना के इसके और इसको freeze कर लें और जब दिल करें निकालें और इसे bake करें फिर मै आप कुकीज जार में save करें और आप चाहें तो सीरियल के तोर पे बच्चों को दें से तो ये इन्शालला उनको जरूर पसंद आएगा वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा